नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर Rawat Choudhary आप सभी का मेरे YouTube Channel में हार्दिक स्वागत करता हूँ। फ्रेंड्स, एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम देखने को मिलती है मेल फीमेल्स दोनों में ही, वो कि बॉडी में जगह जगह Cyst बन जाना। ये Cyst आप बॉडी में कई जगह देख सकते हैं। अगर मैं रूटीन में बोलूँ तो फीमेल्स में एक बहुत ही कॉमन एग्जांपल आपको देखने को मिलेगा पीसीओडी, यानी उनके ओवरीज में Cyst हो जाना। कई बार हमें देखने को मिलता है कि जो हमारी रिस्ट है यहाँ पे Cyst बन जाती है, जिसको हम गैंग्लियन Cyst कहते हैं। इसी तरह से कई बार कोई आपके दूसरे ऑर्गन्स में हो सकती है, कई बार आपको सॉफ्ट टिश्यूज में भी Cyst देखने को मिल सकती है। और ये वैसे देखें तो Cyst आपकी बॉडी में कहीं भी बन सकती है और इसके लिए बहुत से लोगों को अक्सर जो है सर्जरी रिकमेंड की जाती है और उसके बाद भी कई बार इसमें वापस रिकरेंस भी देखने को मिल सकता है। तो ये अच्छी बात यह है कि होम्योपैथी के अंदर बहुत ही अच्छी अच्छी मेडिसिन आती है। इनफैक्ट अगर आपको कोई भी तरह की Cyst है तो आप लोग जानते हैं कि बहुत अच्छी मेडिसिन आती है जिसको आप होम्योपैथिक treatment से ठीक कर सकते हैं और मोस्ट ऑफ द केसेस के अंदर आपको शायद दूसरे कोई सर्जरी की भी जरूरत भी नहीं पड़े। तो आज के वीडियो में मैं आपके साथ दो ऐसी मेडिसिन शेयर करने वाला हूं मेरे एक्सपीरियंस से, जो मैंने देखा कि हर तरह की Cyst के अंदर जो है फायदा जरूर देती है। तो सबसे पहले हम लोग समझने की कोशिश करते हैं कि Cyst है क्या। देखिए, Cyst को आप कह सकते हो कि cyst is a fluid filled sac, यानी ऐसा कह सकते हैं कि Cyst एक तरह का छोटा सा पाउच है, या आप कह सकते हैं एक सेक है जिसके अंदर फ्लूइड भरा हुआ है। ये फ्लूइड क्या हो सकता है कि एकदम जो है बिल्कुल पानी की तरह हो सकता है, कई बार ये थोड़ा गाढ़ा पदार्थ भी होता है जो उसके अंदर भरा हुआ हो सकता है। और आप इसको ऐसे भी कह सकते हो कि आपकी बॉडी के अंदर कहीं भी कोई तरह की ओवरग्रोथ हो जाए, थोड़ा सा वहाँ उभार आ जाए और एक गांठनुमा सा कुछ स्ट्रक्चर बन जाए जिसके अंदर कुछ पानी या थोड़ा सा इस तरह का जो है कुछ गाढ़ा सा पदार्थ भरा हुआ हो, तो उसको हम लोग Cyst कहते हैं। अब हम बात करें कि जो Cyst है इसको अक्सर जो है डर रहता है कि कहीं कैंसर तो नहीं हो गया। तो अच्छी बात यह है कि जो मोस्ट ऑफ द Cyst होता है ये अक्सर ये हार्मलेस होती है, नॉन कैंसरस होती है। और जो Cyst नॉन कैंसरस होती है उसको हम कहते हैं बेनाइन, यानी बेनाइन Cyst है, ये कैंसर वाली Cyst नहीं। और ज़्यादातर जो Cyst होती है ये बेनाइन ही होती है। और अक्सर इस तरह की Cyst जो है हमें ज़्यादा तकलीफ नहीं देती और हमारी बॉडी के अंदर लंबे समय तक जो है मतलब रहती है। बट कई बार हाँ ये भी हो सकता है कि कुछ Cyst ऐसी हो जो आपको तकलीफ दे, जिसके कारण आपको पेन हो सकता है या आपकी बॉडी के अंदर कई बार दूसरे चेंजेस उसके कारण शरीर में आ, आपको देखने को मिल सकते हैं, जिसके कारण उसको आपको प्रॉपर ट्रीट करने की जरूरत होती है, क्योंकि अगर वो Cyst आपको रहेगी तो आपकी बॉडी के अंदर दूसरी कई तरह की तकलीफों का सामना करना भी पड़ सकता है। तो ऐसे के अंदर जरूरी हो जाता है कि उस Cyst का प्रॉपर treatment लिया जाए। फ्रेंड्स, अब हम समझें कि जो Cyst है ये बनती क्यों है, क्या कारण होते हैं कि भाई किसी के अंदर जो है Cyst बन जाता है। अगर हम कारण की बात करें तो हो सकता है आपकी बॉडी में कहीं कोई तरह का इन्फ्लेमेशन हो गया हो, हो सकता है कोई तरह का इन्फेक्शन हो गया हो, कोई तरह की ट्यूमर है वो बन गया हो, कई बार कोई तरह की इंजरी हो जाती है तो उसके कारण भी आपको Cyst बन सकता है। जैसा भी हम बात कर रहे थे फीमेल्स में पीसीओडी, तो ऐसे के अंदर कई बार हार्मोनल जो कई तरह के इंबैलेंसेज या चेंजेस होते हैं उसके कारण भी जो है आपकी बॉडी में कई बार आपको Cyst देखने को मिल सकती है।
Cyst की बात करें, जैसे हम बात कर रहे थे आपकी बॉडी में कहीं भी हो सकता है, तो कई बार आपकी जो किडनी है, आपके किडनीज में Cyst हो सकती है, आपको बार्थोलिन Cyst हो सकती है। हम लोग बात कर रहे थे रिस्ट पे आपको गैंग्लियन Cyst हो सकती है। इसी तरह से आपको जो है गर्दन में काफ़ी कॉमन कई बार Cyst केसेस देखने को मिल सकते हैं, आपकी नेक में, कई बार आपके स्कैल्प यानी ऊपर देखने को मिल सकता है, कई बार आपकी कमर में आपको Cyst देखने को मिल सकती है, कई बार आप देख सकते हैं आपकी चेस्ट पे हो सकता है, या आपकी जो प्लक है यहाँ पे हो सकता है, कान के पीछे देख सकते हैं। तो ये कुछ कॉमन होता है जहां आपको Cyst काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है। कई बार आपका जो टेल बोन का कमर के पीछे नीचे का एरिया, वहाँ पाइलोनिडल Cyst होती है, वो आपको देखने को मिल सकती है। फीमेल्स में काफ़ी कॉमन पीसीओडी एक बहुत कॉमन एग्जांपल है जो फीमेल्स में देखने को मिलता है। कई बार उनके ब्रेस्ट में भी जो Cyst है, लंप है, वो आपको देखने को मिल सकता है। मेल्स के अंदर भी कई बार उनके जो ऑर्गन्स हैं, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स है, एपिडिडिमस है, वहाँ पर भी जो एपिडिडिमल Cyst भी आपको देखने को मिल सकता है। तो इस तरह की Cyst है, यानी आपकी बॉडी के अंदर जो है कहीं पर भी बन सकती है। और जैसा बात की अच्छी बात है कि मोस्ट ऑफ द केसेस में नॉन कैंसरस होती है, बेनाइन ही होती है। अभी भी इसके treatment की बात करें तो फ्रेंड्स आप लोग जानते हैं कि होम्योपैथी के अंदर बहुत ही अच्छी अच्छी मेडिसिन है जिससे आप जो है अगर लेते हैं तो हो सकता है आपको कोई तरह की सर्जरी नहीं करवानी पड़े और आप Homeopathic treatment से इसको ठीक कर सकते हैं। अगर आपको कोई पर्टिकुलर Cyst है, जैसे गैंग्लियन Cyst है, या मान लीजिए आपको ब्रेस्ट में कोई तरह का Cyst बन गया है, या आपको नेक में Cyst है, पीसीओडी के केसेज हैं, या आपकी किडनी में Cyst है, तो इन सारे टॉपिक्स में मेरे YouTube Channel पे अलग अलग videos बने हुए हैं जहां आप इसको डिटेल में आप समझ सकते हैं और प्रॉपरली treatment को भी हमने वहां डिस्कस किया। लेकिन इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ दो बेस्ट मेडिसिन शेयर करने वाला हूं जो हर तरह के Cyst के अंदर मैंने देखा कि ज़्यादातर केसेज में यूज की जाए तो डेफिनेटली हमें बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। पहली मेडिसिन है कैल्केरिया फ्लोर। कैल्केरिया फ्लोर को सिक्स एक्स पोटेंसी में देखा कि Cyst के अंदर बहुत अच्छे रिजल्ट्स देती है और कैल्केरिया फ्लोर को सिक्स एक्स पोटेंसी में आप इसकी चार टेबलेट दिन में तीन बार, यानी फोर टेबलेट्स मॉर्निंग में, फोर टेबलेट्स आफ्टरनून में और फोर टेबलेट्स भी आप इवनिंग या नाइट आवर्स में ले सकते हैं। और नेक्स्ट मेडिसिन जो इसमें बहुत अच्छे रिजल्ट्स देती है वह थुजा 200। थुजा 200 को मैंने देखा कि इसको आप दिन में एक बार यूज कर सकते हैं और इवनिंग आवर्स में अगर थुजा को देते हैं तो हमें और अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। फ्रेंड्स ये दो मेडिसिन है जो मैंने देखा कि ज़्यादातर कहीं भी कोई Cyst है, कोई भी तरह की ओवरग्रोथ है तो वहाँ बहुत अच्छे रिजल्ट्स देती है और Cyst को जो है डिजोल्व करने में, सुखाने में, या आप कह सकते हैं धीरे धीरे उसकी साइज को छोटे करने में बहुत ज़्यादा मदद करती है। और इसके अलावा अगर पर्टिकुलर जैसे हम बात कर रहे थे कि पर्टिकुलर कोई Cyst है, मान लीजिए कि ओवेरी में Cyst है तो ओवेरियन Cyst के लिए कोनियम बहुत अच्छी मेडिसिन है, एपिस बहुत अच्छी मेडिसिन है, गैंग्लियन Cyst है तो वहाँ रूटा और बेंजोइक एसिड हमारे लिए बहुत अच्छी मेडिसिन है, या और भी अगर बॉडी के कोई पर्टिकुलर ऑर्गन में Cyst है तो नेचुरली उसके अकॉर्डिंगली आपके लिए मेडिसिन चेंज हो जाती है। बट दो ऐसी मेडिसिन जो है जो कि हर तरह की Cyst में काम करती है और जरूर यूज की जानी चाहिए और मैंने देखा बहुत अच्छे रिजल्ट्स देती है, तो वो है कैल्केरिया फ्लोर सिक्स एक्स और थुजा टू हंड्रेड। फ्रेंड्स इस वीडियो के अंदर मैंने कोशिश की कि आपके लिए एक कॉमन वीडियो बनाऊं जो ज़्यादातर Cyst में जो है हर जगह जो मेडिसिन से अच्छे रिजल्ट दे सकती है, वो आपके साथ मैं मेरा नॉलेज शेयर करूं। मैं उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आएगा और आपके लिए लाभकारी साबित होगा। इसी तरह से मुझसे जुड़े रहने के लिए मेरे YouTube Channel को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और bell icon जरूर दबाएं, जिससे मैं जैसे ही कोई वीडियो डालूं आपको notification मिल सके। Thank you.